Aligarhcoachingcentre, an institute of science and commerce.
Welcome students, today in this video lecture we will complete chapter 3 coordinate geometry. So सबसे पहले अगर हम बात करें coordinate geometry में इसका मीनिंग क्या है, coordinate geometry में हम स्टडी करेंगे किसकी, कोऑर्डिनेट्स की। कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या होते हैं, जो भी आपके पॉइंट्स होते हैं किसमें, Cartesian plane में। जो भी आपका एक्स वाई एक्सिस प्लेन है, ये क्या है आपका Cartesian plane. इसमें जब हम किसी भी पॉइंट को लोकेट करते हैं तो वो हमारे क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट्स। कोऑर्डिनेट्स किस लिए यूज होते हैं, किसी की लोकेशन को शो करने के लिए। जैसे अगर हम देखें यहाँ पे, अगर हम देखें सबसे पहले नंबर लाइन डिस्कस करें जो हम चैप्टर 1 नंबर सिस्टम में कंप्लीट कर चुके हैं। तो नंबर लाइन में हमारे पास क्या होता था, एक जीरो हमारे पास ओरिजिन होता था और राइट हैंड साइड हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स होते थे 1 2 3, और लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या होते थे, निगेटिव नंबर्स। तो पॉजिटिव नंबर्स हमारे कहाँ होते थे, right hand side, negative numbers हमारे पास क्या होते थे, लेफ्ट हैंड साइड, और जीरो हमारा क्या होता था, जीरो हमारा होता था ओरिजिन। ये हम डिस्कस कर चुके हैं किसमें, नंबर लाइन में। सो, इसी की हेल्प से हम डिस्कस करेंगे अपना coordinate geometry. ये हमारी क्या है, ये हमारी है हॉरिजॉन्टल एक्सिस। ये हमारी कौन सी एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। वर्टिकल एक्सिस कैसी होगी हमारी, वर्टिकल एक्सिस हमारी क्या हो जाएगी, वर्टिकल एक्सिस में हमारे पास ये जीरो ओरिजिन होगा, अपर साइड में आपके पास क्या होंगे, पॉजिटिव नंबर्स होंगे, और डाउनवर्ड क्या होंगे आपके, निगेटिव नंबर्स। सो ये हमारी क्या हो जाएगी, ये भी हमारी क्या है नंबर लाइन, और ये भी हमारी क्या है नंबर लाइन। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली को कंबाइन, वर्टिकल को कंबाइन करके हम क्या बनाएंगे हमारा Cartesian plane, जिसे हम coordinate plane भी कहते हैं, जिसमें हम क्या शो करते हैं, पॉइंट्स को शो करते हैं, जिसे हम कोऑर्डिनेट्स भी कह सकते हैं। सो, अगर हम बात करें ये हमारी क्या है एक्स एक्सिस, और ये हमारी क्या है एक्स डैश। यहां पे हमारे पास क्या होंगे निगेटिव, यहां पे पॉजिटिव, और अपर साइड में हमारे पास यहां पे क्या है वाई एक्सिस, ये हमारा क्या है वाई डैश एक्सिस। ये हमारे पॉजिटिव होगी, ये निगेटिव होगी, ये पॉजिटिव होगी हमारी राइट हैंड साइड, ये लेफ्ट वर्ड क्या होगा हमारा निगेटिव। सो ये हमारा क्या है coordinate geometry का सबसे बेसिक पोर्शन है, जहां पे हम डिस्कस करेंगे हमारे पास पॉइंट्स किसे कहते हैं। तो पॉइंट्स हमारे क्या है कोऑर्डिनेट्स, और कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या है पॉइंट्स, दोनों क्या है सेम है। सो, अगर हम देखें ये हमारी क्या हो गया एक Cartesian plane, Cartesian plane जिसको हम ये भी कह सकते हैं क्या coordinate plane. दूसरा नाम क्या है आपका coordinate plane.
जिसमें हम क्या शो कर रहे हैं, कोऑर्डिनेट्स शो कर रहे हैं। कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट्स हमारे होते हैं पॉइंट्स। कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या हैं, पॉइंट्स हैं। सो पॉइंट्स को हम किसमें शो करेंगे, Cartesian plane में। किसी भी लोकेशन को शो करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, coordinate geometry. तो ये चीज आपको क्लियर होगी कि coordinate geometry हम क्यों स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि जब भी हम किसी भी पॉइंट को या किसी लोकेशन को शो करना है तो हम क्या यूज करते हैं, हम Cartesian plane. सो अगर हम बात करें यहाँ पे, ये जो एक्स वाई एक्सिस इंटरसेक्ट करिए, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं ओरिजिन। ये हमारा क्या है, ओरिजिन है। इसके जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं, पॉइंट होते हैं, वो क्या होते हैं, जीरो कॉमा जीरो। क्या होता है, जीरो कॉमा जीरो। और ये जो आपका इंटरसेक्ट हुआ है, ये दो लाइन आपकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस दोनों क्या हुई हैं आपकी, इंटरसेक्ट हुई हैं। किस पॉइंट पे, ओरिजिन पे। और ये किस पे डिवाइड हो गया है आपका, फर्स्ट क्वाड्रेंट। किसमें डिवाइड हुआ है आपका ये, ये जो इंटरसेक्ट हुई है आपकी एक्सिस, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस आपकी जो इंटरसेक्ट हुई है, तो उसने किसमें डिवाइड कर दिया है आपका, क्वाड्रेंट। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा आपका, ये सेकंड क्वाड्रेंट हो जाएगा आपका, और यहाँ पे नीचे क्या होगा आपका, थर्ड क्वाड्रेंट, और ये हो जाएगा आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। सो ये हमारा डिवाइड हो गया है किसमें, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ने डिवाइड कर दिया है किसमें, first quadrant, second quadrant and third quadrant, last fourth quadrant. अब देखिए अगर हम साइन की स्टडी करें, साइन हमारे पास फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या क्या होंगे, देखिए साइन हमारे पास क्या होंगे, साइन हमारे पास होंगे एक्स एक्सिस को हम हमेशा क्या लेंगे, सबसे पहले लिखेंगे। तो एक्स एक्सिस का हमारा साइन क्या है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, पॉजिटिव। वाई एक्सिस का साइन हमारा क्या है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, पॉजिटिव। सेकंड क्वाड्रेंट में अगर चेक करें हम, यहाँ पे क्या है आपका, वाई एक्स एक्सिस में हमारा साइन क्या है यहाँ पे, निगेटिव। वाई एक्सिस में हमारा साइन क्या है, पॉजिटिव। सो यहाँ पे हो गया माइनस प्लस, फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लस प्लस, थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा क्या होगा, एक्स एक्सिस का साइन क्या है आपका, निगेटिव, वाई एक्सिस का साइन क्या है आपका, निगेटिव। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, माइनस माइनस। फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर हम चेक करें, यहाँ पे क्या होगा आपका, एक्स एक्सिस में क्या है आपका साइन, पॉजिटिव, वाई एक्सिस में साइन क्या है आपका, निगेटिव। सो ये हमने साइन के बेसिस पे क्लासीफाई कर दिया। फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका पॉजिटिव पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में आपका हो जाएगा निगेटिव पॉजिटिव, देन आपका निगेटिव निगेटिव एंड लास्ट आपका पॉजिटिव निगेटिव। अब देखिए हम क्या करते हैं, ये जो एक्स एक्सिस है इसका सेकंड नेम क्या होता है आपका, abscissa. क्या होता है आपका यहाँ पे, abscissa. ये हो गया हमारा क्या, सेकंड नेम एक्स एक्सिस का। वहीं वाई एक्सिस की बात करें तो वाई एक्सिस में हमारा होता है ordinate. वाई एक्सिस में हमारा क्या होता है, ordinate. अगर हमें abscissa दे रखा है तो इसका मीनिंग वहां पे वो क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे, एक्स एक्सिस के बारे में डिस्कस कर रहा है। अगर आपको ordinate वर्ड गिवन है वाई एक्सिस की जगह तो वो किस पे डिस्कस कर रहा है आपका, वाई एक्सिस पे। सो ये हमने डिस्कस कर लिया है coordinate geometry का बेसिक पोर्शन। अब डिस्कस करेंगे हम इसके क्वेश्चंस। देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 1 एक्सरसाइज 3.1 का। देखते हैं एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन 1 है हमारे पास, how will you describe the position of table lamp on your study table to another person. So यहाँ पे हमें क्या दे रखी है, एक फिगर दे रखी है टेबल लैंप की। एक टेबल है जिसमें आपका क्या है, लैंप प्लेस है। तो क्वेश्चन हमारे पास क्या है, हाउ विल यू डिस्क्राइब, हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे किसी भी पोजीशन को। यहाँ पे क्या है हमारे पास, लैंप है, तो इस लैंप की पोजीशन को हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे कोई अदर पर्सन के लिए। सपोज कर लिया आपका कोई पर्सन यहाँ पे सिट है, तो उस पर्सन के लिए ये व्यू क्या कौन सा होगा आपका, फ्रंट व्यू होगा, ओके, और फ्रंट व्यू होगा, और ये आपका इस साइड का क्या होगा आपका, लेफ्ट वर्ड होगा, और राइट क्या होगा आपका, ये राइट वर्ड होगा। सपोज कर लिया आपका जो फ्रंट व्यू है उसका जो डिस्टेंस है टेबल लैंप का वो क्या दे रखा है आपको, उसका डिस्टेंस क्या दे रखा है आपको, 2 इंच। कितना दे रखा है, 2 इंच। यहां पे अगर हम देखें लेफ्ट से डिस्टेंस आपको दे रखा है 1 इंच, ओके, जो पर्सन है उससे डिस्टेंस आपको गिवन है 2 इंच, और जो लेफ्ट से अगर हम देखें टेबल की लेफ्ट साइड से डिस्टेंस क्या दे रखा है आपको, 1 इंच दे रखा है। तो हमारे पास जो लोकेशन होगी वो कैसे हम शो करेंगे किसी अदर पर्सन को, कैसे बताएंगे कि आपका जो डिस्टेंस है वो इतना है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए फ्रंट व्यू है आपका 2 इंच और लेफ्ट साइड से क्या है 1 इंच, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास जो coordinate होगा, coordinate क्या होगा हमारा यहाँ पे, coordinate हमारा होगा क्या, देखिए ये हमारा क्या है 2 inch, that is Y axis, और एक्स एक्सिस हमारा क्या है 1। तो हम यहाँ पे क्या शो करेंगे, हमारे पास आ जाएगा 1,2 coordinate. ये हमारे पास क्या होगा, पॉइंट होगा। ये क्या होगी, लोकेशन होगी किसकी, टेबल लैंप की। ये फिगर आपको क्लियर होगी कि आपका एक टेबल लैंप सिचुएटेड है और यहाँ पे आपका कोई पर्सन है जो आपका यहाँ से इस लैंप की पोजीशन आपको डिस्क्राइब करनी थी। तो हमारे पास कोई भी वैल्यू हो सकती है 1,2। आप सपोज कर लोगे कि आपका जो फ्रंट व्यू से आपका जो डिस्टेंस है वो 2 इंच है, 3 भी हो सकता है। यहाँ लेफ्ट वर्ड से हमने ले लिया 1 इंच, तो ये हमारे पास coordinate आ जाएगा। 1 क्या है हमारा x axis, 1, 2 x axis. Abscissa को हम हमेशा क्या लिखते हैं, इस पहले लिखते हैं, ओके, एक्स के coordinate को हम सबसे पहले लिखते हैं और वाई का coordinate आपका उसके बाद होता है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास। क्वेश्चन 2 है हमारे पास, क्वेश्चन टू है हमारे पास, a city has two main roads which cross each other at the centre of the city. Two main road हैं, क्रॉस कर रहे हैं एक सेंटर में, ये हमारा क्या होगा, ओरिजिन होगा। इसी में क्या कर रहे हैं आपके टू मेन रोड क्रॉस कर रहे हैं। देखिए आगे क्वेश्चन है हमारे पास, these two roads are along the north south direction and east west direction. यहाँ पे डायरेक्शन आपको गिवन है, नॉर्थ टू साउथ है आपके पास एक डायरेक्शन और एक डायरेक्शन है आपके पास ईस्ट टू वेस्ट। सो यहाँ पे अगर हम देखें आगे क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, आगे क्वेश्चन है हमारे पास, all the other streets of the city run parallel to these roads. यहाँ पे क्या है, इसी के पैरेलल कितनी रोड्स क्रॉस कर रही हैं आपके, यहाँ पे दे रखा है all other streets of the city, जो भी स्ट्रीट्स हैं सिटी की वो क्या कर रही हैं आपकी पैरेलल रन कर रही हैं along these roads are 200 metre apart. 200 metre क्या है उनमें डिस्टेंस गिवन है आपको। There are 5 streets in each direction. इसका मतलब क्या है, यहाँ पे आपके पास कितनी स्ट्रीट्स हैं, टू मेन रोड के अक्रॉस 5 स्ट्रीट्स हैं, नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन भी है, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन भी है। तो हमारे पास क्या हो जाएगी फिगर इसकी, north to south direction S one street first, यहाँ पे स्ट्रीट टू आपकी नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन हो गई है, ये आपकी थर्ड स्ट्रीट हो गई, देन आपका ये फोर्थ स्ट्रीट हो जाएगा, देन लास्ट आपका कौन सा होगा, फिफ्थ स्ट्रीट। सो ये हमने नॉर्थ टू साउथ शो कर दिया। अब हमारे पास क्या शो करना है यहाँ पे, ईस्ट टू वेस्ट। तो ईस्ट टू वेस्ट हमारे पास क्या होगा इसका डायरेक्शन, ईस्ट टू वेस्ट यहाँ पे देखें, ईस्ट टू वेस्ट हमारा ये हो जाएगा। तो east to west first, second, third, fourth and fifth. ये हमारे पास क्या आ गया, S one, S two, S three, S four and S five. ये हमारे पास कौन सा डायरेक्शन हो गया, ईस्ट टू वेस्ट। अब हमें क्वेश्चन जो गिवन है, यूजिंग 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 200 मीटर, हमें 1 सेंटीमीटर, ये जो 1 यूनिट का डिस्टेंस है हमें किसके इक्वल लेना है, यहाँ पे 1 सेंटीमीटर को लेना है 200 मीटर के इक्वल। सो यहाँ पे आगे क्वेश्चन हमें गिवन है, draw a model of the city on your notebook. यहाँ पे हमने इसकी फिगर को क्या कर लिया, ड्रॉ कर लिया मॉडल को। Represent the roads street by single line. तो हमने स्ट्रीट को किस तरीके से रिप्रेजेंट करा है, सिंगल लाइन। नेम क्या दे दी हमने, S one, S two, S three, ये नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन के लिए, और ईस्ट टू वेस्ट के लिए हमने क्या लिया है यहाँ पे S one, S two, S three, S four, S five. आगे क्वेश्चन है हमारे पास, there are many cross street in your model, a particular cross street is made by two street. एक पर्टिकुलर क्रॉस स्ट्रीट क्या है आपके पास यहाँ पे गिवन है, a particular cross street is made by two street, one running in the north south direction and another in the east west direction. Okay, each cross street is referred to in the following manner. If the second street, यहाँ पे कंडीशन गिवन है एक हमें, if the second street running in the north south direction and fifth in the east west direction, तो सेकंड स्ट्रीट हमारे पास दे रखी है, सेकंड स्ट्रीट हमें दे रखी है यहाँ पे North to south direction, north to south direction and east west if the second street running in the north south direction and fifth in the east west direction. Fifth street दे रखी है किसकी? फिफ्थ स्ट्रीट हमारे पास दे रखी है east to west, east to west direction. आगे क्वेश्चन हमसे कह रहा है west direction meet at some crossing point, then we will call this cross street two comma five. ये हमें दे रखा है टू कॉमा फाइव। ये जो मीट करेंगे उसका पॉइंट हमें गिवन है two comma five. Using this convention find, question number 1 है हमारे पास इसी का, इसी के थ्रू हमें क्या करना है, फाइंड करना है how many cross street can be referred to as four comma three. So four comma three अगर हम देखें यहाँ पे क्या होगा आपका, सबसे पहले अगर हम देखें second street north to south direction आपकी कौन सी होगी, north to south direction second street S one S two, ये हमारी हो जाएगी सेकंड स्ट्रीट। नेक्स्ट देखते हैं fifth street east to west direction, east to west fifth S one S two S three S four S five, ये हमारी कौन सी हो जाएगी ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन। अगर इसमें इंटरसेक्टिंग पॉइंट देखें एस टू और एस फाइव का कौन सा पॉइंट है हमारा, ये हमारा कौन सा पॉइंट हो गया इंटरसेक्टिंग पॉइंट। सो ये हमारा पॉइंट क्या है टू कॉमा फाइव, ये चीज हमें गिवन है। इसी के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन देखना है हमारे पास दे रखा है how many cross street can be referred to as four comma three. तो फोर कॉमा थ्री में अगर हम देखें यहाँ पे फोर का मतलब क्या है आपका, ये कौन सी स्ट्रीट होगी आपकी, फोर्थ स्ट्रीट होगी, और ये कौन सी स्ट्रीट होगी आपकी, थर्ड स्ट्रीट होगी। तो यहाँ पे एस थ्री होगा हमारा और यहाँ पे हमारा क्या होगा, फोर्थ स्ट्रीट। तो देखते हैं यहाँ पे फोर्थ हमारे पास दे रखा है, यहाँ पे फोर्थ हमारे पास क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा एक्स का coordinate. तो एक्स का coordinate आपका कौन सा, वन टू थ्री फोर फाइव, ये हो गया हमारा, सॉरी फोर, ये हो गया हमारा कौन सा, फोर्थ स्ट्रीट। नेक्स्ट हमें दे रखा है यहाँ पे थर्ड वाली, तो थर्ड वाली वाई एक्सिस पे होगा। वाई एक्सिस हमारे पास क्या है, वाई एक्सिस हमारे पास क्या है, ये वाले पॉइंट्स हैं। Okay, S one S two जो नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन जा रहे हैं वो क्या है हमारे वाई एक्सिस के coordinate, और जो आपके ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन जा रहे हैं वो क्या है आपके एक्स एक्सिस के coordinate. ओके, सो यहाँ पे हमारे पास क्या है थर्ड स्ट्रीट, एस थ्री हमारे पास कौन सा है वन टू थ्री, ये हमारे पास कौन सा हो गया एस थ्री। अब देखते हैं इसमें इंटरसेक्टिंग पॉइंट कौन सा होगा आपका, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है हमें चेक करना है। एक मिनट, यहाँ पे हमारे पास ये होगा एक्स एक्सिस का जो coordinate है हमें क्या दे रखा है फोर्थ स्ट्रीट, ये वाला हमने वाई एक्सिस का ले लिया था। फोर्थ स्ट्रीट हमारे पास क्या होगा वन टू थ्री फोर, ये हमारे पास होगा फोर्थ स्ट्रीट। अब देखते हैं एस थ्री और एस फोर का इंटरसेक्टिंग पॉइंट कौन सा है आपका, ये पॉइंट हमारा क्या शो कर रहा है, ये पॉइंट हमारा शो कर रहा है फोर कॉमा थ्री। सेकंड हमें दे रखा है How many cross streets can be referred to as three comma four? Three comma four का मतलब क्या हो गया आपका? Third street and fourth street. Third street आपकी कौन सी होगी? ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन वाली, और फोर्थ स्ट्रीट हमारी कौन सी होगी? नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन। तो इसको भी हम शो कर देते हैं। देखिए थर्ड स्ट्रीट आपकी ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन वाली ये हो गई, और फोर्थ स्ट्रीट हमारे पास नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन वाली ये हो गई। दोनों कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं? इस पॉइंट पे। ये पॉइंट हमारा क्या है? Three comma four. अब देखिए इसमें जो क्वेश्चन में कह रहा है हाउ मेनी क्रॉस स्ट्रीट, इसमें कितनी क्रॉस स्ट्रीट जो है मीट करेंगी, तो यहाँ पे एक यूनिक जो है आपका क्या होगा? इंटरसेक्शन होगा। ओके, किसी भी एक पॉइंट का जो coordinate plane में क्या शो करता है हमारा, एक सिंगल पॉइंट शो करता है, तो यहाँ पे एक ही रोड जो है क्रॉस करेगी। ओके, यहाँ पे हमारे पास एक सिंगल पॉइंट पे एक ही जगह आपका ये पॉइंट पे इंटरसेक्शन होगा, तो आपके पास क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर? यूनिक। ओके, एक सिंगल ही आपका क्या होगा यहाँ पे क्रॉस स्ट्रीट होगी। ओके, एक सिंगल पॉइंट पे एक ही क्रॉस स्ट्रीट होगी। ओके, ये हमारे पास क्या हो गया दोनों का सिंगल यूनिक पॉइंट, क्या होगा आपका यूनिक पॉइंट। ओके, फोर कॉमा थ्री में आपकी कोई अदर लाइन इंटरसेक्ट नहीं करेगी, एक सिंगल यहाँ पे कौन सी इंटरसेक्ट करेगी फोर कॉमा थ्री में? S four and S three, इसके अलावा कोई भी अदर स्ट्रीट नहीं होगी। सो ये हमने क्वेश्चन नंबर टू तक कंप्लीट कर लिया है। अब देखते हैं एक्सरसाइज 3.2 के, देखते हैं एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन है write the answer of each of the following question. यहाँ पे हमें क्वेश्चन का क्या करना है? आंसर करना है। देखते हैं what is the name of horizontal and the vertical line. हमें यहाँ पे क्या बताना है, नेम क्या होता है आपका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन का। Drawn to determine the position of any point in the Cartesian plane, जो हमें क्या डिटरमाइन करती है Cartesian plane के क्या डिटरमाइन करती हैं आपके पॉइंट। तो अगर हम बात करें हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल का नाम क्या होता था आपका, हॉरिजॉन्टल आपका क्या होता था X axis. Okay, and vertical का क्या होता था आपका यहाँ पे वाई एक्सिस। तो ये हमारा नेम हो गया किसका, हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन का। हॉरिजॉन्टल हमारी एक्स एक्सिस, वर्टिकल लाइन हमारी वाई एक्सिस। देखते हैं अब second, what is the name of each part of the plane formed by these two lines. तो हमने इंट्रोडक्शन में देखा था जब आपकी टू लाइन इंटरसेक्ट करती हैं तो वो किसमें डिवाइड करती हैं, फोर पार्ट्स में डिवाइड करती हैं, जिसका नाम क्या होता है आपका coordinate. तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका क्या होगा क्वाड्रेंट। ओके, क्वाड्रेंट ये आपका डिवाइड होता है फोर पार्ट्स में। Okay, first part quadrant, first quadrant, second quadrant, third and fourth. Next question है हमारे पास question number three, write the name of the point where these two lines intersect. तो आपकी जब टू लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं तो ये आपका कौन सा पॉइंट होता है, ये होता है आपका ओरिजिन। तो आपको सिर्फ नेम लिखना है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर आपका क्या होगा ओरिजिन।
ये टू लाइंस आपकी कहाँ इंटरसेक्ट करती है, ओरिजिन पे। देखते हैं next question, question number 2, exercise 3.2 का। See figure and write the following. यहाँ पे अगर हम फिगर देखें, ये हमारे पास फिगर गिवन है, इसी के अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चन का आंसर करना है। फर्स्ट है हमारे पास द कोऑर्डिनेट्स ऑफ बी। तो कोऑर्डिनेट्स का मीनिंग क्या होता था आपका, पॉइंट। तो कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे क्या आएंगे हमारे पास, पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या हैं, पॉइंट बी हमारे पास सबसे पहले देखते हैं, ये पोजीशन है, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे आपके, एक्स की वैल्यू है माइनस फाइव, वाई की वैल्यू है आपकी टू, तो ये हमारे पास इसका coordinate हो जाएगा minus five comma two, minus five comma two. ये हमारे पास आ गया coordinate किसका, पॉइंट बी का, minus five comma two. Next question है the coordinates of C. C हमारे पास किस पोजीशन पे, सी हमारे पास यहाँ पे, सी हमारे पास है, ये पोजीशन हमारे पास सी की है, इसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं। तो एक्स पे कितनी वैल्यू है आपकी 5, वाई पे कितनी वैल्यू है आपकी 5, 5 हमारे पास एक्स पे पॉजिटिव है और वाई पे निगेटिव है, तो कोऑर्डिनेट्स हमारे पास हो गए इसके सी के five comma minus five, five comma minus five. Next है हमारे पास third question, the point identified by the coordinates minus three comma minus five. तो minus three comma minus five कौन सा पॉइंट है आपका, minus three comma minus five कहाँ लाई करता है, दोनों निगेटिव वैल्यू आपकी कहाँ लाई करती हैं, ये आपकी कहाँ पे आ जाएंगी, थर्ड क्वाड्रेंट। ओके, तो थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कौन सा पॉइंट लाई करेगा यहाँ पे, ये हमें चेक करना है। तो माइनस थ्री आपका ये है एक्स पे और वाई पे माइनस फाइव, ये पॉइंट ई आपका क्या शो कर रहा है, minus three comma minus five. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इसका आंसर होगा हमारा point E. Okay, next question देखते हैं, question number fourth, the point identified by the coordinates two comma minus four, two comma minus four, first quadrant यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव होता है, second quadrant negative positive, okay, third quadrant negative negative, fourth quadrant positive negative. तो ये पॉइंट आपका टू कॉमा माइनस फोर कहाँ लाई कर रहा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो two comma minus four, X है टू, वाई है माइनस फोर, ये कौन सा पॉइंट है आपका, जी। तो ये इसका आंसर आपका क्या होगा, जी। देखते हैं next question, question number fifth, the abscissa of the point D. तो इंट्रोडक्शन में हमने देखा था abscissa क्या होता है आपका, एक्स का coordinate, ordinate क्या होता है आपका, वाई का coordinate. तो यहाँ पे हमसे क्या पूछा है, abscissa. मैंने आपको बताया था कि कोई अदर वर्ड यूज कर सकता है वो एक्स के coordinate के लिए। तो यहाँ पे हमें पूछा है abscissa of the point D. तो पॉइंट डी हमारा सबसे पहले देखते हैं कहाँ पे लाई कर रहा है, पॉइंट डी हमारा है ये, तो एक्स coordinate इसका क्या है, 6, तो इसका abscissa क्या होगा पॉइंट डी का, 6। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, 6। सिर्फ हमें क्या बताना था इसका, पॉइंट डी का क्या बताना था, abscissa, एक्स का coordinate बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास the ordinate of the point H. H सबसे पहले देखते हैं कहाँ पे लोकेट है, एच ये पोजीशन है, इसका ordinate बताना है। ordinate हमारा क्या होता है, वाई coordinate, तो वाई coordinate आपका क्या है, माइनस थ्री, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, माइनस थ्री। देखते हैं नेक्स्ट, The coordinate of the point L, coordinates बताने किसके, पॉइंट एल के। तो पॉइंट एल आपका कहाँ है, पॉइंट आप, पॉइंट एल आपका इस पोजीशन पे, तो इसका coordinate क्या होगा, देखिए एक्स एक्सिस पे क्या है, ये जीरो है और वाई पे क्या है आपका फाइव है, तो इसका coordinate क्या हो जाएगा आपका जीरो कॉमा फाइव। एक्स की वैल्यू जीरो है, एक्स का coordinate जीरो है और वाई का coordinate क्या है फाइव, क्योंकि ये कहाँ लाई कर रहा है आपका वाई एक्सिस पे। देखिए हमेशा याद रखिए वाई एक्सिस पे एक्स की वैल्यू क्या होगी आपकी जीरो के इक्वल, एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू आपकी क्या होगी जीरो के इक्वल। ओके, ये क्या है देखिए वाई एक्सिस पे एक्स जीरो होगा, एक्स एक्सिस पे वाई जीरो होगा। देख लिए यहाँ पे एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू क्या है जीरो है और वाई एक्सिस पे एक्स की वैल्यू क्या होगी आपकी जीरो होगी। ओके, जब हम दोनों को कंबाइंड देखते हैं, जैसे हमारे पास यहाँ पे दे रखा है क्वेश्चन नंबर सेवन में the coordinates of the point L, ये क्या है आपका जीरो कॉमा फाइव, तो एक्स क्या है यहाँ पे जीरो है और वाई क्या है फाइव है, तो वाई एक्सिस पे हमेशा एक्स आपका क्या होगा जीरो। ओके, नेक्स्ट, तो ये जो पॉइंट एल है ये हमारा क्या शो कर रहा है जीरो कॉमा फाइव, मतलब एक्स क्या है आपका जीरो और वाई क्या है फाइव, तो वाई एक्सिस पे एक्स आपका क्या होगा जीरो। देखते हैं question eight, the coordinates of the point L, L के coordinates आपके क्या हैं, ये हमने फाइंड कर ली जीरो कॉमा फाइव। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है क्वेश्चन नंबर टू तक, एक्सरसाइज 3.2। नेक्स्ट देखते हैं एक्सरसाइज 3.3 के क्वेश्चन। देखते हैं एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, इन विच क्वाड्रेंट और on which axis do each points minus two comma four, three comma minus one, minus one comma zero, one comma two and minus three comma minus five lie. Verify your answer by locating them on the Cartesian plane. तो ये हमने Cartesian plane ड्रॉ कर दिया है। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है आपके पास minus two comma four, minus two comma four कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा आपका माइनस टू, माइनस टू आपका क्या है एक्स एक्सिस और वाई क्या है आपका फोर। कौन सा क्वाड्रेंट है आपका ये सेकंड क्वाड्रेंट, तो ये आपका आंसर हो जाएगा सेकंड क्वाड्रेंट। नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पे three comma minus one, three comma minus one, three comma minus one कहाँ लाई करेगा आपका, थ्री कॉमा माइनस वन आपका लाई करेगा कहाँ पे, फोर्थ क्वाड्रेंट में। कहाँ लाई करेगा आपका ये fourth quadrant, three comma minus one. Next है आपके पास यहाँ पे minus one comma zero, minus one comma zero, X क्या है आपका यहाँ पे निगेटिव, वाई क्या है आपका जीरो। तो ये कौन सा पॉइंट है आपका minus one comma zero X axis पे, तो ये कहाँ लाई कर रहा है आपका पॉइंट, ये लाई कर रहा है आपका एक्स एक्सिस पे, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है इन विच क्वाड्रेंट और ऑन विच एक्सिस, तो यहाँ पे ये एक्सिस में हमारा आंसर आ गया, ये दोनों क्वाड्रेंट में थे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है one comma two, one comma two दोनों क्या है आपके साइन पॉजिटिव, कहाँ होगा आपका ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, कौन सा हो जाएगा आपका ये फर्स्ट क्वाड्रेंट। सो हमें यहाँ पे सिर्फ क्वाड्रेंट और एक्सिस बताना है, कौन सी एक्सिस पे और कौन से क्वाड्रेंट में पॉइंट लाई करेगा। देखते हैं next, minus three comma minus five, minus three comma minus five, दोनों साइन क्या है आपके निगेटिव। कौन सा क्वाड्रेंट होता है आपका थर्ड क्वाड्रेंट, जहां एक्स और वाई दोनों ही क्या होते हैं आपके निगेटिव। ये हो जाएगा आपका थर्ड क्वाड्रेंट। लास्ट है आपके पास पॉइंट यहाँ पे, अच्छा ये आपका last minus three comma minus five क्या था, लास्ट पॉइंट था जो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। देखते हैं next question, question number 2, plot the points x comma y given in the following table. ये आपको क्वेश्चन में टेबल गिवन है, आपको इसको क्या करना है, प्लॉट करना है, इन पॉइंट्स को प्लॉट करना है Cartesian plane में। So choosing suitable units of distance on the axis. तो ये हमने ड्रॉ कर लिया Cartesian plane, जिसमें आपने डिस्टेंस 1 का गैप रख के 1 यूनिट 2 यूनिट, और ये आपके निगेटिव हो गए, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस और ये डाउनवर्ड निगेटिव वाई एक्सिस। देखते हैं फर्स्ट पॉइंट है minus two comma eight, minus two comma eight कौन सा पॉइंट है आपका, एक्स क्या है निगेटिव, वाई क्या है पॉजिटिव, कहाँ लाई करेगा second quadrant, minus two comma eight. So इसको हम यहाँ पे शो कर देंगे, ये पॉइंट हो जाएगा आपका फर्स्ट पॉइंट, इसको हम दे दे रहे हैं ए। ओके, सेकंड है माइनस वन कॉमा सेवन, ये भी कहाँ लाई करेगा आपका सेकंड क्वाड्रेंट में, माइनस वन कॉमा सेवन, तो ये पॉइंट हो जाएगा आपका ये, ये पॉइंट बी हो गया। Okay, minus one comma seven. Next है zero comma minus one point two five, zero comma x zero है, y minus one point two five है, तो माइनस वन से ये आपका क्या हो जाएगा minus one point two five, minus one point two five, ये पॉइंट होगा आपका क्या सी पॉइंट, जो क्या शो कर रहा है आपका जीरो कॉमा एक्स जीरो है और वाई आपका क्या है minus one comma one point two five, Y क्या है आपका माइनस वन पॉइंट टू फाइव, तो माइनस वन से हमने थोड़ी सी greater value minus one point two five downward ली है। नेक्स्ट है वन कॉमा थ्री, दोनों वैल्यू क्या है आपकी एक्स की पॉजिटिव, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा वन कॉमा थ्री, ये आपका हो जाएगा वन कॉमा थ्री, ये पॉइंट डी हो गया। नेक्स्ट है three comma minus one, three comma minus one, x क्या है पॉजिटिव, वाई क्या है निगेटिव, कौन सी एक्स क्वाड्रेंट होगा आपका यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट, तो ये हो जाएगा आपका थ्री कॉमा माइनस वन, ये हो जाएगा आपका थ्री कॉमा माइनस वन, ये आ गया आपका प्लॉट हो गया पॉइंट किसमें आपके Cartesian plane में। सो, ये हमने चैप्टर 3 coordinate geometry इस वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। So till then try all this question. For being regular updated please subscribe our channel and thank you.